पाठ ग्यारह, हम क्या खाएँ? आज अर्नव प्रसन्न था। उसके मामा जी आए थे। अर्नव की माँ ने सबके लिए भोजन परोसा। अर्नव को चावल पसंद नहीं था। वह रोटी खाने की हठ करने लगा। मामा जी ने कहा, अर्नव, रोज एक ही तरह का भोजन करने से तुम कमज़ोर हो सकते हो। अर्नव चुपचाप खाने लगा। खाने के बाद मामा जी ने उसे भोजन के बारे में विस्तार से बतलाया। कुछ भोजन हमारे शरीर को काम करने के लिए शक्ति देते हैं। इनमें चावल, आटा, आलू, चीनी, शहद आदि शामिल हैं। कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जिनको नहीं खाने से हमारे शरीर का बढ़ना कम हो जाता है। बच्चों के लिए ये चीज़ें बहुत ही ज़रूरी हैं। इनमें दाल, दूध, पनीर, मछली, मांस आदि आते हैं। अर्नव ने पूछा,
मामा जी, हम फल, सब्ज़ियाँ आदि किस लिए खाते हैं?
मामा जी ने बताया, ये चीज़ें हमारे शरीर को बीमारियों से बचाती हैं। ये भोजन को पचाने में भी सहायता करती हैं। अर्नव ने कहा,
फल तो बहुत महँगे होते हैं।
मामा जी ने समझाया, यह ज़रूरी नहीं कि हम महँगी चीज़ें ही खाएँ। मौसम के अनुसार हम सस्ते फल जैसे अमरूद, केले आदि भी खा सकते हैं, अर्नव ने कहा।
मामा जी, अब मैं समझ गया कि हमें कैसा भोजन करना चाहिए।
मामा जी ने आगे समझाया, शरीर को ठीक रखने के लिए भी बहुत सी बातों को ध्यान रखना पड़ता है। बासी भोजन खाएँगे, गंदा पानी पिएँगे और सफ़ाई का ध्यान नहीं रखेंगे तो हम बीमार पड़ जाएँगे। अर्नव समझ गया कि उसे किस प्रकार का भोजन करना चाहिए। उसने मन ही मन सोचा कि ये सब बातें वह अपने मित्रों को भी बताएगा।